दर्द से मेरा दामन भर दे या अल्लाह, फिर चाहे दीवाना कर दे, फिर चाहे दीवाना कर दे या अल्लाह।
ये 27 जुलाई 1990 की रात थी। Vivek Singh को भारत की मतदाता सूची में नाम लिखवाने वाली उम्र के 11 महीने ही बीते थे। वो 18 साल 11 महीने के हुए थे। वयस्क होने की उम्र को Vivek Singh साल भर आगे जाकर निहार सकें, बस वो एक महीने की दूरी थी। वो अगले महीने 19 साल के हो जाते। वो मुंबई की मरीन ड्राइव पर अपने दो दोस्तों राहुल मजूमदार और साईराज बहुतुले के साथ दोस्ती की शामों में घर लौटने के तय वक्त में अक्सर बढ़ जाने वाले घंटों के बीच युवापन की गुमराहियों का वक्त बिता रहे थे। माँ-बाप की डांट का हंटर हर बच्चे पर एक ही जैसा होता है, लेकिन कुछ बच्चे कभी-कभी अपनी परिपक्वता की वजह से इस चार दीवारी से बाहर सेंध लगाने में कामयाब हो जाते हैं। रात में घर वापस लौट आने का वक्त भी अगले दिन के उजाले से बस साढ़े चार घंटों की दूरी पर था। Vivek Singh, साईराज बहुतुले और राहुल मजूमदार ने आखिर घर लौटने का फैसला किया। Vivek Singh गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठे और गाड़ी रवाना हो गई। इधर शहर के दूसरे हिस्से में एक पार्टी हो रही थी, जिसमें मखमली आवाज़ पर पुर्जा पुर्जा शब्द रोशन हुई गज़ल की शक्ल में वहाँ मौजूद लोगों के जहन में उम्र में खोए पाए का मलाल और सुखद एहसासों को बौद्धिक सुकून दे रही थी। ये मशहूर हो जाने के शिखर से भी आगे निकल जाने वाले jagjit singh की आवाज़ थी, पर jagjit आज कुछ अनमने से गा रहे थे। रात के 2 बजने वाले थे। jagjit singh ने गज़लों की शाम में अपनी मखमली आवाज़ के सारे रंग उतार दिए थे। वो हारमोनियम की बेलोज को स्टील के हुक में फंसाकर बंद कर चुके थे, पर जैसा कि हर ऐसे आयोजन में होता है वैसा ही हुआ। मशहूर अभिनेत्री अंजू महेंद्रू ने jagjit singh से दरखास्त की कि वो उन्हें सिर्फ एक आखिरी फरमाइशी गज़ल सुना दें। गज़ल के बोल थे, दर्द से मेरा दामन भर दे अल्लाह। jagjit singh अंजू महेंद्रू की फरमाइश को टाल नहीं पाए। उन्होंने हारमोनियम की धौंकनी को फिर से खोला और उंगलियों की थिरकन से रीढ़ के तार सुर से बाहर उलेड़ने लगे। गज़ल शुरू हुई और गाते गाते उसके भाव से खुद jagjit इतने जुड़ गए कि उनकी आंखों से आंसू गिरने लगे। इधर मरीन ड्राइव से घर के लिए निकले Vivek Singh, राहुल मजूमदार और साईराज बहुतले अपने घरों की तरफ बढ़ रहे थे। ये दो बजे का वक्त था। गाड़ी तेज रफ्तार से सूनी सड़क पर दौड़ रही थी। हंसी खुशी आगे बढ़ते तीनों दोस्तों पर अचानक एक आफत आ गई। रोड पर अचानक विवेक को एक सीढ़ी नजर आई जो मुंबई की म्युनिसिपैलिटी के लोग रोड लाइट ठीक करने के बाद लापरवाही से वहीं छोड़ गए थे। तेज रफ्तार गाड़ी को सीढ़ी से बचाने के लिए विवेक ने एक तेज कट मारा, पर अब कार पर वो नियंत्रण खो चुके थे। कार ने भीषण गति से एक गोता लगाया और सब कुछ एक धमाके के बाद चुप हो गया। हादसे में Vivek Singh नहीं रहे। दूसरी तरफ पार्टी में jagjit singh की गजल आज दर्द से मेरा दामन भर दे खत्म हो गई थी, पर ईश्वर ने गजल को jagjit singh की अर्जी मानकर उनका दामन सच में दर्द से भर दिया था। Vivek Singh jagjit singh के बेटे थे। कुछ आहटे माँ बाप पहले सुन लेते हैं, क्योंकि खुदा के बाद खुद वही तो दुनिया में खुदा का काम करते हैं। दर्द की आहट पाने की सलाहियत उन्हें होती है, पर विज्ञान इसे माने न माने, शायद इसी वजह से jagjit अनमने थे, शायद उनके अश्क इसी वजह से बेवजह निकले थे। आज jagjit अपना पूरा जग हार गए थे। आज कहानी दुनिया भर के लोगों के दर्द को गजल में पिरोने वाले अनारदाना मिजाज के jagjit singh की। मेहंदी हसन, गुलाम अली, बेगम अख्तर, इन्हीं पर टिकी गज़ल गायकी में गज़ल खासो खास रही, क्योंकि गज़लें गाना, उन्हें समझना कुव्वत की बात होती थी। पर jagjit singh आए तो उन्होंने गज़ल को साहित्य और मर्म की समझ ना रखने वाले आम आदमी तक भी सरलीकरण करके पहुंचा दिया। ये कोई आधुनिकीकरण था। गालिब तक को कॉलेज में पहुंचे, नए नवेलों तक किसी ने पहुंचाया तो वो jagjit singh थे। पर हर आदमी का एक सफ़र होता है, उन्हें भी करना पड़ा, और हर कहानी सफ़र की ही तो होती है। jagjit singh गज़ल को उसकी सबसे महफूज और शाह जगह से भी बाहर लाए थे। वो जगह उर्दू जानने वालों के हक हकूक़ की जगह थी, जो या तो शायरी के शामियानों में कैद थी या कोठों की रक्कासाओं के अदब से घिरे नवाबों की। jagjit singh इसे आम आदमी के लिए बाहर लाए। उनके नवाचारों के बाद ही आम आदमी गज़ल समझ सका, उसे गुनगुना सका। jagjit singh का जन्म 8 फरवरी 1941 को राजस्थान के श्री गंगानगर में हुआ। पिता खुद सरकारी मुलाजिम थे, तो चाहते थे कि बेटा बड़ा होकर अफसर बने, तो नजूमियों से पहले तो मशवरा किया, उसके बाद नाम को जगमोहन से बदलकर jagjit singh किया। पर कुदरत कुछ लोगों को अपनी इच्छा से इस तरह बांध देती है कि आप उन्हें कुछ और कभी बना ही नहीं सकते। पिता अमर सिंह धमानी से गलती हुई, उन्होंने jagjit की पढ़ाई के साथ उनको संगीत की औपचारिक शिक्षा भी दिलानी शुरू कर दी। वो सोचते थे कि बच्चे को संगीत की समझ आ जाए, पर बात आगे बढ़ गई। jagjit पढ़ाई से कन्नी काट गए और मन लगा दिया संगीत में। ये राह आसान नहीं थी, पर उनका मन बन चुका था इसी राह पर चलने का। मोहम्मद रफ़ी पसंदीदा गायक थे और उन्हीं को कॉपी किया करते थे, पर पहचान तो अपनी आवाज़ ही मांगती है। पर पहले थोड़ा पढ़ने की औपचारिकता का बंधन था, इसलिए जालंधर जाकर डीएवी कॉलेज से स्नातक किया और कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से इतिहास में एमए की डिग्री हासिल की। jagjit singh ने बचपन में पंडित छगनलाल शर्मा के सानिध्य में दो साल तक शास्त्रीय संगीत सीखा और फिर सैनिया घराने के उस्ताद जमाल खान से ख्याल, ठुमरी और ध्रुपद सीखे। साल उन्नीस सौ इकसठ में ऑल इंडिया रेडियो जालंधर में उनको काम मिल गया। वहीं उन्होंने कई गीत लिख डाले। एक स्वागत गीत भी jagjit singh ने लिखा जब साल उन्नीस सौ बासठ में भारत के प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद का आना हुआ। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में पढ़ाई के दौरान संगीत में उनकी दिलचस्पी देखकर कुलपति प्रोफेसर सूरज भान ने jagjit singh को यह हौसला दिया कि एक सुनहरा कल गायकी की दुनिया में उनका इंतज़ार कर रहा है, वो आगे बढ़ें। और उनकी बात मानकर jagjit singh बरस उन्नीस सौ पैंसठ में मुंबई चले आए। पैसों की कड़की तो थी ही, यहाँ पर उन्होंने एक विज्ञापन जिंगल्स के रूप में गायकी को गाना शुरू किया। अब उस मुलाकात का होना भी था जो शुरू तो एक मुलाकात के रूप में हुई थी, पर यहीं से उनकी हम ख्याल और हम सफ़र बनी ChitraSingh से उन्हें उम्र भर का इश्क होना था। चित्रा अपने पति देबू प्रसाद दत्ता और बेटी मोनिका के साथ मुंबई में रहती थी। देबू प्रसाद उस समय ब्रिटानिया बिस्किट में एक बड़े अफसर हुआ करते थे। उनको भी संगीत से लगाव था और खाली समय में रिकॉर्डिंग के लिए घर पर उन्होंने एक रिकॉर्डिंग स्टूडियो का सेटअप कर रखा था। उनके पास गायकी से जुड़े हुए लोग आते जाते थे। चित्रा भी गायकी को समझती थी, जानती थी, पर यह गुजरे ज़माने की बात हो चुकी थी। बचपन में मंदिर में गाए भजन तक ही उनकी गायकी पहुंच पाई थी और उसके बाद सीधा संन्यास। वो अक्सर अपने घर की बालकनी में खड़े रहकर सामने रह रहे एक परिवार के छोटे बच्चे को लडाया करती थी। छोटा बच्चा चित्रा जी को देखकर ठट्टे लगाने का काम करता था और जो चित्रा जी को देखता तो रोना भी बंद कर देता था। रोज की आदत थी, इसलिए चित्रा एक दिन बालकनी में खड़ी थी, तभी नीचे उन्होंने एक नौजवान को देखा जिसने काफ़ी चुस्त पैंट पहन रखी थी। चित्रा की उस लड़के को देखकर हंसी निकल गई। वो जिस पर हंस रही थी वो लड़का jagjit singh थे।
वो सामने वाले गुजराती परिवार के यहाँ एक जलसे में गज़ल गाने पहुँचे थे। अगले दिन लड़के की तारीफ़ों के पुल चित्रा के सामने उस परिवार ने बांधे। इस पर चित्रा ने jagjit की गाई हुई गज़लों की एलपी रिकॉर्ड मांग डाली। रिकॉर्डिंग सुनने के बाद चित्रा ने नाक मुंह बनाते हुए कहा, ये भी कोई गायकी है, गज़ल तो तलत महमूद गाते हैं। एक रोज़ दरवाजे की घंटी बजी और एक शख्स चित्रा और देबू साहब के घर में दाखिल हुआ। इससे पहले कि दरवाज़ा खोलकर चित्रा उस इंसान से ये पूछती कि रिकॉर्डिंग के लिए देबू प्रसाद के साथ बैठे महेंद्रजीत सिंह ने आवाज़ लगाई, अरे लल्लू तुम आ जाओ जल्दी। इस तरह दोनों की किस्मत ने चित्रा और jagjit को एक बार फिर मिलाया। कुछ देर में रिकॉर्डिंग शुरू हो गई। चित्रा ने अब लड़के की आवाज़ सुनकर पहचान लिया था कि यही वो चुस्त पैंट वाला लड़का है। singh साहब ने चित्रा से कहा, तुम jagjit के साथ गाओगी, लेकिन चित्रा ने jagjit के साथ गाने से इनकार कर दिया। चित्रा की न सुनकर jagjit ने चित्रा के पूरे घर पर उस समय एक निगाह डाली और कहा, वैसे भी आपको गाने की ज़रूरत ही क्या है। ये बात सुनकर चित्रा बुरी तरह नाराज़ हो गई। धीरे धीरे वक्त बदला। अब jagjit चित्रा के साथ गानों की रिकॉर्डिंग करने लगे। दोनों के बीच बातें होने लगी और फिर दोनों दोस्त बन गए। इधर चित्रा के पति देबू को किसी और लड़की से प्रेम हो गया था। ये एक विवाहेतर संबंध था। एक रोज उन्होंने चित्रा से बड़ी शालीनता से कहा, चित्रा तुम बहुत अच्छा गा लेती हो, इसी तरफ करियर बनाओ, मैं कहीं और जाना चाहता हूँ। कुछ दिनों बाद चित्रा को देबू के अफेयर के बारे में पता भी चल गया। उन्नीस सौ अड़सठ में तलाक लेने देने की कवायद शुरू हुई। इस दौरान चित्रा अपनी बेटी के साथ दूसरे घर चली गई। बात सुनने में चाहे कितनी भी अजीब हो, लेकिन jagjit singh की मासूमियत का एक एक पुर्जा इसमें आपको नज़र आएगा। वो चित्रा से शादी करने की इजाज़त लेने के लिए चित्रा के पूर्व पति देबू के पास गए। इस पर देबू ने उनसे मुस्कुराते हुए कहा, मैं अब आगे बढ़ चुका हूँ, चित्रा अपने फैसले लेने के लिए आज़ाद है। jagjit और चित्रा की शादी बेहद साधारण तरीके से हो गई, महज तीस रुपए के खर्च में। इनकी शादी का इंतज़ाम किया था मशहूर तबला वादक हरीश पुजारी ने। धीरे धीरे jagjit singh की आवाज़ की हैसियत का असर दुनिया पर होने लगा। उन्नीस सौ पचहत्तर का दौर पूरी तरह से फिल्मों का दौर था और फिल्मी संगीत को बीट कर पाना बेहद पैनी धार से ही संभव था। तो रफ़ी साहब, किशोर दा, लता जी, आशा जी, मन्ना डे की उस समय तूती बोलती थी। तब की मशहूर म्यूज़िक कंपनी एच एम वी ने सन उन्नीस सौ पचहत्तर में jagjit को उनके पहले एल्बम द अनफॉरगेटेबल्स का प्रस्ताव दिया, जिसमें jagjit और चित्रा की गजलें थीं। ये jagjit की करिश्माई आवाज़ की ही बात थी कि उन्हें उस दौर में भी लोगों से इतना प्यार मिला। चित्रा और jagjit साथ में पहला एल्बम लेकर आए जिसका नाम था कम अलाइव। इसके बाद दो और एल्बम आए और दोनों के कंसर्ट भी साथ शुरू हो गए। अब ऐसा समय आ चुका था जब jagjit और चित्रा की जोड़ी ने अपने श्रोताओं के दिलों में एक अलग ही तरह की जगह बना ली थी। कोटे ते आ माइया जैसी नोक झोंक वाले गीत में पति पत्नी के रिश्ते की खूबसूरती को jagjit की आवाज़ ने जादू से भी आगे के आयाम पर पहुंचाया। कुछ समय बाद उन्हें फिल्मों के प्रस्ताव आने लगे। सन 1980 में उन्होंने साथ साथ फिल्म में जावेद अख्तर की गज़लों और नज़मों को अपनी आवाज़ दी। उसी साल महेश भट्ट की फिल्म अर्थ से jagjit और चित्रा की प्रसिद्धि आसमान छूने लगी। jagjit ने सन 1987 में बियॉन्ड टाइम को रिकॉर्ड किया। ये किसी भी भारतीय संगीतकार की पहली डिजिटल सीडी थी। jagjit singh ने 1990 तक बुलंदियों को अपने मिजाज और उर्दू की मुकम्मल पकड़ की वजह से छुआ। जलंधर में पढ़ते वक्त उनके एक दोस्त हुआ करते थे जो भारत के महान शायर भी हुए हैं, जिनका नाम सुदर्शन फ़कीर है। फ़कीर का मानना था jagjit और वो दो शरीर एक जान हैं, एक दूजे के बिना वो दोनों अधूरे हैं। jagjit का भी सुदर्शन फ़कीर पर यही मानना था, वो भी उन पर जान छिड़कते थे। अपने एक इंटरव्यू में फ़ाकिर ने कहा था कि वे अपना लिखा सिर्फ jagjit singh को देना चाहते हैं। jagjit singh ने उनकी सबसे ज़्यादा लोकप्रिय नज़्म वो कागज़ की कश्ती वो बारिश का पानी गाई भी थी, जिनकी मिसाल जमाना गज़ल का जिक्र आते ही सबसे पहले देगा। बेटे की मौत के छः महीने बाद तक jagjit गूंगे रहे। उन्होंने गाना छोड़ दिया, पर आखिर में वो लौटे और संगीत ने ही उस जख्म पर मरहम लगाया। पर ChitraSingh ने बेटे के जाने के बाद कभी गाने को नहीं अपनाया। बस उन्होंने कुछ काम किए। वो ममता से भरे दिल से निकली एक अंतहीन तलाश थी। वो कभी अनुष्ठान करवाती, बेटे के लिए दूसरे जहां में शांति के पाठ करवाती, कभी अमेरिका जाकर वहां तांत्रिकों से बेटे की आत्मा से बात करने की कोशिश करती। उनकी बेटी मोनिका ने भी अपनी नाकाम शादी से हार कर खुदकुशी कर ली। फिर न चित्रा में जीवन बचा न jagjit में। सांसों के चलने को ही जीवन नहीं कह सकते, अंदर से मर जाना ही जीवन का अंत है। 10 अक्टूबर 2011 को jagjit singh भी मुल्क अदम की राह पर लौट गए, पर वो देकर गए एक मुलायम आवाज़ जिसमें गजलों के हर शब्द ने खुद jagjit की पीड़ा में स्नान किया और फिर बाहर आए। jagjit ने कुछ असल में जीता था तो वो था आम आदमी का दिल, और दिल जीतने वाले शहंशाहों से भी ऊंचे अदब के हकदार होते हैं। अगर हमारे किस्से और कहानियाँ आपको अच्छे लगते हैं तो अपने लोगों के साथ इन्हें शेयर करें, सब्सक्राइब करना भूलें नहीं, क्योंकि ये हमारी हौसला अफजाई करता है। शुक्रिया।
Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.